हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो आज ये GATE का फर्स्ट लेक्चर है, ठीक है। जैसे कि मैंने आप लोग को बोला है कि ऐप में GATE का कोर्स ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च से, है ना। इक्कीस मार्च से मैं लाइव क्लासेस ऐप में लेना स्टार्ट कर दूंगा। तो आप लोग जितने भी स्टूडेंट्स हो जो GATE की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, वो आइए और ज्वाइन करना चालू कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि इक्कीस मार्च से लाइव क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। इसमें आपको लाइव क्लासेस मिलेगा, ठीक है, और जो लाइव क्लासेस होंगी उसका रिकॉर्डेड वर्जन भी आपको मिलेगा। ऑलरेडी काफ़ी सारा मटेरियल रिकॉर्डेड है, वो भी आपको मिलेगा। फिर स्टडी मटेरियल होगा, है ना, और इसके अलावा आपका मॉडल क्वेश्चन पेपर होगा। ये सारी चीज़ें आप लोग को मिलेगी, ठीक है। तो ऐप में आप लोग इनरोल करना चालू कर दीजिए, ओके। तो आज ये फर्स्ट लेक्चर है, इस फर्स्ट लेक्चर में हम लोग एकदम बेसिक से चीज़ें स्टार्ट करेंगे। आज इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे मिलर इंडाइसिस के बारे में, ठीक है। तो मिलर इंडाइसिस क्या होता है? मिलर इंडाइसिस एक्चुअली में जो क्रिस्टल के अंदर जो प्लेन्स होते हैं ना, प्लेन और डायरेक्शन, उसको उसका नोटेशन का काम करता है, मतलब उसको डिफाइन करता है। जैसे क्रिस्टल के अंदर बहुत सारे प्लेन होते हैं, ठीक है, मतलब बहुत सारे प्लेन्स आप अज्यूम कर सकते हो। जैसे crystal structure है, ठीक है, थोड़ा सा बेसिक मैं crystal structure का पहले बता देता हूँ, आप लोगों को, बहुत लोगों को पता भी होगा। crystal structure अगर मेनली देखा जाए, जो जो तीन टाइप के जो crystal structure होते हैं ना जनरली, है ना, जो मैक्सिमम जो मेटल या एलिमेंट्स होते हैं उनका crystal structure इन तीनों में से कुछ होता है, ठीक है। या तो बीसीसी होगा, एफसीसी होगा या एचसीपी होगा, ठीक है। इसके अलावा जो crystal structure है वो बहुत रेयर होते हैं, ठीक है। तो आपको पता है कि बीसीसी में कहाँ कहाँ पे एटम होते हैं, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक में, जैसे नाम से ही पता चल रहा है बीसीसी, है ना, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक। तो इसमें क्या होता है, कॉर्नर्स पे एटम होते हैं, यहाँ कॉर्नर पे आठ कॉर्नर पे एटम होगा, ठीक है, आठ कॉर्नर। जैसे कि आप जिस रूम में हो उसको एक क्यूब मान के चलो, है ना, तो आपके रूम में आठ कॉर्नर हो गए, ऊपर चार होगा, चार कॉर्नर और नीचे चार कॉर्नर होगा, मतलब आठ कॉर्नर। तो बीसीसी में आठ कॉर्नर पे एटम होता है और एक बॉडी के सेंटर में, मतलब जैसे जिस रूम में हो उस रूम के सेंटर में एक एटम अज्यूम करो, ठीक है। तो इस तरह से जो स्ट्रक्चर बनता है उसको बोलते हैं BCC, body centred cubic structure, ठीक है। इसको नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और डिटेल से समझेंगे crystal structure को, ठीक है। ये होता है बीसीसी। एफसीसी में क्या होता है, फेस सेंटर्ड क्यूबिक, इसमें कॉर्नर्स पे तो एटम्स होगा ही होगा, है ना, फेस के सेंटर में भी होता है, ठीक है। जैसे दीवार है, मान के चलो आपके घर में जो दीवार है जिस रूम में आप बैठे हो उसमें आठ कॉर्नर पे एटम अज्यूम करो और सारे दीवारों पे एक एक एटम अज्यूम करो आप, सारे दीवारों पे एक एक एटम, चार दीवार पे और ऊपर छत पे और नीचे फर्श पे, ठीक है। तो टोटल छह फेस है, तो हर छह छह फेस में एक एक एटम और कॉर्नर पे एटम, तो इससे जो स्ट्रक्चर बनता है वो क्या होता है, फेस सेंटर्ड क्यूबिक होता है, ठीक है। हेक्सागोनल स्ट्रक्चर आप देख सकते हो, हेक्सागोनल में क्या होता है, नीचे में आप हेक्सागोन बनता है, यहाँ पे देखो छः है, ये छह एटम है और बीच में एक है, ठीक है, ओके, और उसके ऊपर छह एटम और उसके बीच में भी तीन एटम और रहता है ऐसे यहाँ पे, ठीक है। तो ये बनता है हेक्सागोनल एचसीपी स्ट्रक्चर। इसको डिटेल से हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग मेन किस विषय में बात करने वाले हैं, मिलर इंडाइसिस के बारे में, ठीक है। तो मिलर इंडाइसिस एक तरह से है क्या एक्चुअली में, तो मिलर इंडाइसिस क्या करता है, प्लेन्स को बताता है, प्लेन्स को नोटिफाई करता है कि इस प्लेन का नाम क्या है, इस, है ना, अलग अलग प्लेन आता है, बहुत सारा प्लेन है एक क्रिस्टल के अंदर, आप कई सारे प्लेन्स अज्यूम कर सकते हो, ठीक है, क्रिस्टल प्लेन्स, ठीक है, या बोल सकते हो प्लेन ऑफ एटम। अब देखो ऐसा कोई प्लेन नाम का कोई चीज तो होता नहीं है, प्लेन मतलब एटम से ही बना हुआ प्लेन, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए बीसीसी स्ट्रक्चर है, तो इस स्ट्रक्चर में मान के चलो ये वाले एटम्स को बस मैं लेता हूँ फ्रंट वाले को, तो ये क्या बन जाएगा, एक प्लेन हो जाएगा, ठीक है। अब मान के चलो दूसरा कंडीशन लेता हूँ कि मैं केवल ये कॉर्नर वाले को और इधर वाले को अज्यूम करता हूँ, इधर और ये पीछे वाले एटम को, ठीक है, ये ये वाले एटम को अज्यूम नहीं करता हूँ, इसको नहीं, इसको नहीं, तो क्या बनेगा, जो ऐसे जाएगा, मतलब यहाँ से यहाँ तक जो जाएगा ऐसे बीच में, ठीक है, ये वाला जो प्लेन होगा वो आपका कौन सा होगा, अलग प्लेन होगा, और दोनों प्लेन की कैरेक्टरिस्टिक्स अलग है, है ना। ये फ्रंट प्लेन प्लेन की कैरेक्टरिस्टिक्स अलग होगा, उसका पैकिंग एफिशिएंसी अलग होगा, पीछे वाले का जो ऐसा प्लेन है उसका अलग होगा, ठीक है। वैसे कई सारे प्लेन से हम अज्यूम कर सकते हैं, वन है ना, आप लोगों पढ़े होंगे अभी तक, जैसे one zero zero plane, one one zero plane, one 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 plane, ऐसे काफ़ी सारे प्लेन्स होते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि हम ऐसा पढ़ते क्यों हैं प्लेन के बारे में, तो देखिए प्लेन का जो सबसे जो मेन काम आता है वो कहाँ पे आता है, स्लिप प्रोसेस में। स्लिप स्लिप कहाँ होता है, डिफॉर्मेशन में, ठीक है। डिफॉर्मेशन के दो टाइप मेन होते हैं, मतलब दो प्रोसेस से डिफॉर्मेशन होता है, एक आपका स्लिप के थ्रू होता है, दूसरा ट्यूनिंग के थ्रू होता है, ठीक है, है ना। तो स्लिप में क्या होता है ना, स्लिप जो होता है ना एक पर्टिकुलर प्लेन पे होता है, ठीक है, एक पर्टिकुलर प्लेन पे ही होता है, जो सबसे डेंस प्लेन होता है, जिस जिस प्लेन की डेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है ना, उसी प्लेन में स्लिप होता है, जिसको हम बोलते हैं स्लिप प्लेन, ठीक है। वैसे ट्विन भी होता है ना, जो ट्विनिंग होता है वो भी पर्टिकुलर प्लेन में होता है, जिसको ट्विनिंग प्लेन बोलते हैं, ठीक है। तो अगर आपको उसको समझना है प्लेन्स को, ठीक है, स्लिप प्लेन को समझना है, ट्विन प्लेन को समझना है, तो आपको मिलर इंडिसेस जानना ज़रूरी है, ठीक है, कि कैसे अलग अलग प्लेन का नाम दिया जाता है, है ना। और उसके अलावा जो ये सब बेसिक है, जब तक आप मिलर इंडिसेस के बारे में नहीं समझोगे तब तक आप डिफॉर्मेशन प्रोसेस में जो जितने भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनते हैं उसको आप नहीं नहीं उसको आप नहीं बना पाओगे। Critical critical resolve shear stress से रिलेटेड जो क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, मैकेनिकल मेटलर्जी से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, फिजिकल मेटलर्जी से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, वो आपसे नहीं बन पाएगा जब तक आप ये बेसिक जो है crystal structure और प्लेन और डायरेक्शन के मिलर इंडिसेस को अगर नहीं समझते हो तब तक।
है ना। न्यूमेरिकल्स नहीं बन सकते मैकेनिकल मेटलर्जी और फिजिकल मेटलर्जी के लिए। तो ये क्या है, बेसिक है Miller Indices, ठीक है। जैसे किसी भी crystal structure में अगर मुझे पॉइंट को नोटिफाई करना हो, किसी पॉइंट को नोटेशन देना हो तो मैं कैसे दे सकता हूँ, ठीक है। जैसे कि मान के चलो, ये मान के चलो हमारे क्या है, क्यूबिक स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब मुझे पता है कि कहाँ कहाँ पे है, कॉर्नर्स पे है, ठीक है, एटम्स कहाँ पे कॉर्नर पे है और एक सेंटर पे है, बॉडी सेंटर पे। ये तो मैं बोल दिया, लेकिन इसका नाम कैसे दूं मैथमेटिकली, हम इसको कैसे लिखेंगे? कॉर्नर तो नहीं बोल सकता मैं, कॉर्नर बोलूंगा तो वो ठीक है, लेकिन मैथमेटिकली इसको कुछ ना कुछ तो नाम देना पड़ेगा ना, ठीक है। तो नाम देने के लिए क्या यूज करते हैं हम लोग, किसी भी पॉइंट को अगर डिफाइन करना हो हमको थ्री डायमेंशन में, तो हम क्या करते हैं, तीन एक्सिस लेते हैं। क्या करते हैं, तीन एक्सिस लेते हैं, एक्स वाई और जेड, है ना, इस तरह से लेते हैं ना, तीन एक्सिस, ठीक है। और क्या करते हैं, किसी भी पॉइंट को आपको पता करना हो, जैसे मुझे इस पॉइंट को पता करना है, इस पॉइंट को मुझे नाम देना है या इस पॉइंट का लोकेशन बताना है, तो कैसे बताते हैं हम लोग कि एक्स से इसका डिस्टेंस क्या है, ठीक है, वाई से इसका डिस्टेंस क्या है और जेड से इसका डिस्टेंस क्या है, ठीक है। तीनों से डिस्टेंस हम बताते हैं ना, एक्स से क्या डिस्टेंस में है, जैसे अगर मैं बोल दिया कि वन टू थ्री कोई पॉइंट को नाम दे दिया, मतलब एक्स से कितना डिस्टेंस में, एक डिस्टेंस में, वाई से दो में और जेड से तीन में। और अगर आपको ये तीनों नोटेशन पता हो तो आप लोकेशन, किसी भी पॉइंट का लोकेशन आप बता सकते हो, ठीक है, है ना। तो अगर मैं यहाँ पे अगर ऐसा अज्यूम करूँ, एक्सिस बना दूं इस तरीके से, इसको ओरिजिन मान लूँ, मान के चलो इस पॉइंट को, तो इस पॉइंट को क्या नाम दूंगा मैं, कॉर्नर वाले पॉइंट को, इसका आएगा नोटेशन जीरो जीरो जीरो, क्योंकि ये ओरिजिन पे है और कोई भी चीज़ जब ओरिजिन पे होता है तो उसको उसका क्या होता है, जीरो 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 होता है, ठीक है। अब जो आठ कॉर्नर दिया गया है ना, आठों कॉर्नर एक तरह से ओरिजिन है, क्योंकि ओरिजिन क्या होता है, आप कहीं भी ओरिजिन जो ओरिजिन है उसको आप शिफ्ट कर सकते हो। अभी इसको ओरिजिन मानो, इसको मानोगे तो ये पॉइंट का नोटेशन आ जाएगा, इसको हर एक पॉइंट एक तरह से क्या है, ओरिजिन है। तो अगर मुझे एटम का लोकेशन बताना हो बीसीसी में तो मैं कैसे बताऊंगा कि आठ एटम कहाँ होते हैं, कहाँ कहाँ उसका पोजीशन होता है, जीरो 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 पे आठ नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, जीरो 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 पे होता है उसका पोजीशन, और एक जो होता है सेंटर पे। इसको कैसे बताओगे, सेंटर पे है मतलब अगर आप ध्यान से देखो तो ये तीनों से बराबर डिस्टेंस में है, एक्स से भी उतने डिस्टेंस में है, वाई से भी उतने ही डिस्टेंस पे और जेड से भी उतने ही डिस्टेंस पे है, ठीक है। मतलब इसका लोकेशन क्या होगा, वन नहीं, वन नहीं होगा, हाफ होगा, हाफ हाफ, ये हाफ चलेंगे एक्स से, फिर वाई से हाफ चलेंगे, फिर जेड की तरफ हाफ चलेंगे, तब आपको मिलेगा। तो हाफ हाफ और हाफ। ये किसका लोकेशन होगा, जो सेंटर पे जो एटम है ना, बॉडी के सेंटर में, उसका लोकेशन होगा, ठीक है। वैसे ही अगर फेस के सेंटर में होता, एफसीसी स्ट्रक्चर होता तो।
उसमें एटम्स का लोकेशन हम कैसे डिफाइन करते हैं? अभी देखो हम लोग मिलर इंडिसेस बनाना चालू नहीं किए हैं ना, मैं बस आपको कुछ बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ। आठों कॉर्नर पे होगा तो आठों कॉर्नर के का लोकेशन कैसे बताओगे? वो तो फिक्स है, जीरो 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 जो आठों कॉर्नर पे। अब ये जो फेस के सेंटर पे मान के चलो यहाँ पे, ठीक है, ये साइड वाले सेंटर पे है, तो इसका लोकेशन कैसे बताओगे आप? ये एक्स एक्सिस मान के चलो, ये वाई है और ये जेड है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक्स और जेड एक्सिस में बस ये पड़ रहा है ना, जेड वाई एक्सिस से इसको मतलब नहीं है, ठीक है। तो क्या होगा, एक्स से ओरिजिन, अगर इसको हम ओरिजिन लेते हैं ये पॉइंट को, तो इधर हाफ में है, डिस्टेंस में है, इधर हाफ, फिर ऊपर की तरफ हाफ, ठीक है। तो उसका लोकेशन क्या आ जाएगा, हाफ हाफ, और जेड की तरफ तो है ही नहीं, तो क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। तो जो फेस के सेंटर में उसका लोकेशन क्या आएगा, हाफ ऑफ जीरो, ठीक है। अगर यहाँ पे होता तो क्या आ जाता, वो इस पोजीशन में होता तो यहाँ पे एक्स जो है वो जीरो हो जाता, ठीक है। मतलब छह फेज में है उसका लोकेशन आपको ऐसे मिलेगा, हाफ ऑफ जीरो मिलेगा या फिर जीरो हाफ हाफ ऐसा मिलेगा, ठीक है, या फिर आपको मिलेगा जीरो, ये इधर हाफ जीरो हाफ ऐसा करके अलग अलग पोजीशन मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से थ्री डायमेंशन में किसी पोजीशन को बताने के लिए हम लोग तीन एक्सिस का, तीन पॉइंट का यूज़ करते हैं, मतलब एक्स वाई और जेड एक्सिस से डिस्टेंस क्या है उसका हम पता लगाते हैं, ठीक है। तो मिलर इंडिसेस भी कुछ इसी तरीके का ही है, Miller indices of plane, ठीक है। अब मुझे किसी प्लेन का मिलर इंडिसेस निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे? जैसे मुझे किसी प्लेन का क्या निकालना है, मिलर इंडिसेस, ठीक है। तो हम लोग करते क्या है ना, एक एक्सिस बना लीजिए इस तरीके से, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और जेड एक्सिस है। तो किसी भी प्लेन का अगर हमको मिलर इंडिसेस निकालना है तो हमको उसका इंटरसेप्ट पता होना ज़रूरी है, उसकी उसका इंटरसेप्ट क्या है, ठीक है। मान के चलो एक्स में उसका इंटरसेप्ट मान के चलो एक है या दो है, ये दो पे इंटरसेप्ट कर रहे हैं, है ना। वाई की तरफ मान के चलो एक दो तीन में इंटरसेप्ट कर रहे हैं, और जेड में इसको एक दो तीन चार में इंटरसेप्ट कर रहा है, और ये एक प्लेन है, ठीक है। मान के चलो ये क्या है, ये एक ये एक प्लेन है, ठीक है। अब इस प्लेन का मुझे क्या देना है, नाम देना है, ठीक है। तो ये प्लेन एक्स एक्सिस पे कहाँ पे इंटरसेप्ट कर रहा है, दो पे इंटरसेप्ट कर रहा है, वाई को कहाँ पे कर रहा है, तीन पे कर रहा है, और जेड को कहाँ पे कर रहा है, चार पे कर रहा है। तो ये इंटरसेप्ट हो गया, ये क्या हो गया आपका इंटरसेप्ट, ठीक है। ये जो प्लेन है उसका इंटरसेप्ट। अब इंटरसेप्ट से आपको क्या निकालना है, मिलर इंडिसेस निकालना है। तो सेकेंड स्टेप आप क्या कर दोगे, इसका इसका आप रेसिप्रोकल ले लो, इसका क्या ले लो आप, रेसिप्रोकल, ठीक है। ये यहाँ पे एक्स लिख देता हूँ, यहाँ वाई और उधर जेड। तो इसका रेसिप्रोकल ले लो तो ये क्या हो जाएगा, हाफ, ये क्या हो जाएगा वन बाई टू, ये वन बाई थ्री और वन बाई फोर, ये ये क्या हो गया, रेसिप्रोकल हो गया, ठीक है। अब इसको क्या कर दो आप, स्मॉलेस्ट इंटीजर में आप इसको कन्वर्ट कर दो आप, ठीक है, स्मॉल इंटीजर में कन्वर्ट कर दो। कैसे करोगे, आपको ना एलसीएम निकालना पड़ेगा, दो तीन और चार का एलसीएम आपको निकालना पड़ेगा, ठीक है। एलसीएम निकालना तो आता होगा आपको, दो तीन और चार का एलसीएम निकाल दो तो ये दो से जाएगा तो दो एकम दो, तीन का तीन रहेगा, दो दूनी चार, ठीक है। तो ये आप एलसीएम निकाल लोगे, है ना, two into three six, six into two twelve, तो इसका एलसीएम कितना लग निकल गया, ट्वेल्व। तो आप क्या कर दो, सिंपली ऊपर में सबको ना ट्वेल्व से इंटू कर दो, मतलब ट्वेल्व बाई थ्री हो जाएगा, सॉरी ट्वेल्व बाई टू हो जाएगा, ये ट्वेल्व बाई थ्री हो जाएगा और ये ट्वेल्व बाई फोर हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा, है ना, ये आएगा सिक्स, ये आएगा थ्री इंटू फोर, ये तो फोर आएगा, है ना, ये इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ठीक है। और ये कितना आएगा, ट्वेल्व बाई फोर, मतलब क्या आएगा, और ये थ्री आ जाएगा। तो ये सिक्स फोर थ्री, ये क्या हुआ आपका मिलर इंडिसेस हुआ, यही आपका क्या हुआ, मिलर इंडिसेस हुआ, सिक्स फोर थ्री। आप बस उसको क्या करो, पैरेंथेसिस में एक कोष्टक बोलते हैं ना, उसको आप अंदर डाल दो, ये क्या बन गया, मिलर इंडिसेस। तो अगर आपको इंटरसेप्ट पता हो तो इंटरसेप्ट के बेस पे आप उसका पहले रेसिप्रोकल लोगे, फिर उसको स्मॉलेस्ट इंटीजर में कन्वर्ट करोगे, मतलब सिंपल एलसीएम निकाल के, तीनों के एलसीएम निकाल के इंटू कर दोगे, ठीक है। फिर जो आंसर आया वही उसका क्या होगा, मिलर इंडिसेस होगा, ठीक है। तो ये मिलर इंडिसेस ऑफ क्या हो गया, प्लेन, इस प्लेन का क्या हो गया ये मिलर इंडिसेस, ठीक है। तो इस तरीके से निकाला जाता है, ठीक है। अब अगर आपको मिलर इंडिसेस दिया गया है, ठीक है, अगर आपको मिलर इंडिसेस दिया गया है, अब हम सीधे एक्सरसाइज में आ जाते हैं कि अगर हमारे पास हमको मिलर इंडिसेस दिया है तो उसको हम कैसे प्लेन कैसे ड्रॉ करेंगे, ठीक है। मेन मुद्दे पे सीधा आ जाते हैं कि हम प्लेन कैसे ड्रॉ करेंगे, ठीक है। जैसे कि हमको एक दे दिया मिलर इंडिसेस दे दिया प्लेन का, प्लेन का Miller Indices दे दिया one one sorry one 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 की तो सब सिंपल से चालू करते हैं, वन जीरो जीरो से चालू करते हैं। मान के चलो वन जीरो जीरो मुझे Miller Indices दे दिया गया और उसको बोला गया कि इसका इसका प्लेन आप बनाओ, ठीक है। तो सिंपल है, इसको सबसे पहले आपको क्या बना लेना है, क्यूब बनाना पड़ेगा क्योंकि क्यूबिक की बात हो रही है यहाँ पे, है ना। तो ये मैंने क्यूब बना लिया, ठीक है। ऐसा क्यूब बनाओगे आप, फिर क्या करोगे, इसको इसको ओरिजिन मान लो, तो ये हो जाएगा एक्स एक्सिस, ये आपका वाई एक्सिस और ये क्या हो जाएगा आपका जेड एक्सिस, ठीक है। आपको वन जीरो जीरो बनाना है। अब ध्यान से देखो यहाँ पे, तो ओरिजिन हमने कहाँ पे लिया, इसको हमने ओरिजिन माना, इसको हमने क्या माना, ओरिजिन, तो ये जीरो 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 वाला हो गया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, वन जीरो जीरो, यहाँ पे ध्यान से देखो वन जीरो जीरो, तो वन को क्या मानूंगा मैं, एक्स, वाई को जीरो को वाई और ये जीरो को जेड, एक्स वाई जेड ऐसा मानना है आपको। तो एक्स कितना है, एक्स की वैल्यू कितनी है, वन है। तो आपको सिंपली क्या करना है, ओरिजिन से एक्स की तरफ एक स्टेप बढ़ना है, एक स्टेप आगे जाना है। यहां से कहां पहुंचोगे, एक स्टेप जाओगे तो इस पॉइंट पे पहुंचोगे, ठीक है। अब y जीरो है, z जीरो है, मतलब ओरिजिन से आपको y की तरफ भी जाने की जरूरत नहीं है और z की तरफ भी जाने की जरूरत नहीं है, बस x वन है तो आपको ओरिजिन से x की तरफ एक स्टेप आप जाओगे तो कहाँ पहुंचे, ये पॉइंट पे पहुंचे, ठीक है। तो इस पॉइंट पे पहुंचे मतलब ये जो प्लेन है आपका, ये जो फ्रंट वाला जो प्लेन है, ये आपका क्या हुआ, यही आपका हुआ, यही आपका क्या हुआ, ये आपका हुआ वन जीरो जीरो प्लेन, ठीक है। ये आपका क्या हुआ, वन जीरो जीरो प्लेन, इतना सिंपल है, ठीक है। अगर अगर यही हमको ड्रॉ करने बोल देता जीरो वन जीरो ये प्लेन बनाओ, तो यहाँ पे एक्स वाई फिर वही लोगे एक्स वाई जेड, तो यहाँ पे एक्स कितना है, जीरो है, वाई कितना है, वन है, जेड जो है वो जीरो है, मतलब यहाँ पे एक्स ओरिजिन वही रहेगा, ओरिजिन वही रहेगा। अब ध्यान से देखो ओरिजिन वही रहेगा ये वाला। अब आपको x की तरफ नहीं जाना है क्योंकि x की तरफ जो जीरो हो गया, y की तरफ एक स्टेप चलोगे, मतलब यहाँ से y की तरफ, मतलब कहाँ पहुंचे, यहाँ पे पहुंचे। Z की तरफ जाना है क्या, और जाने की जरूरत नहीं क्योंकि वो जीरो है। तो यहाँ पे आया पॉइंट z की तरफ, है ना, मतलब ये वाला जो प्लेन है आपका साइड वाला, ये कौन सा होगा, ये कौन सा होगा प्लेन, ज़ीरो वन ज़ीरो प्लेन होगा, ज़ीरो वन ज़ीरो सिंपल, ठीक है। अगर वहीं इसी क्वेश्चन में बोल दिया जाए ज़ीरो ज़ीरो वन के बारे में कि ज़ीरो ज़ीरो वन बनाओ, तो यहाँ पे एक्स ज़ीरो है, वाई ज़ीरो है, जेड कितना है, वन है, ठीक है। तो आपको क्या है, ओरिजिन से किस तरफ जाना है, एक्स की तरफ जाना नहीं है क्योंकि एक्स ज़ीरो है, वाई की तरफ भी नहीं जाना है, कहाँ जाना है, जेड की तरफ। तो यहाँ से जब जेड की तरफ एक स्टेप जाओगे तो यहाँ पहुँचोगे। तो ये वाला जो प्लेन होगा, तो ऊपर वाला जो प्लेन होगा, ये वाला जो प्लेन होगा वो कौन सा होगा, वो क्या होगा आपका ज़ीरो ज़ीरो वन प्लेन होगा, ठीक है। तो इस तरह से क्या होगा, अलग अलग प्लेन अगर आपको मिरर इंडिसेस दिया तो आपको बनाना है। तो ये सिंपल मैंने बता दिया क्या चीज़ को, one zero zero, zero one zero, zero zero one को, ठीक है। अच्छा, अब इसके अपोजिट में भी आप इमेजिन कर सकते हो, इसके जस्ट अपोजिट पीछे साइड, क्योंकि छह फेज होता है तो ये तीन फेज की बात होगी ना, पीछे के फेज का क्या होगा उसको कैसे आप नोटिफाई करोगे, ठीक है, या उसको कैसे डिफाइन किया जाता है। तो देखो उसके लिए क्या होता है, आपको नेगेटिव की तरफ जाना है तो क्या करना पड़ेगा, वन बार जीरो जीरो, मान के चलो ये आपको बनाना है वन बार जीरो जीरो, ठीक है। तो सबसे पहले वही कर लो आप, क्यूब बना लो ऐसा, ठीक है। फिर ये अब देखो, अब यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट है, ये क्या बोल रहा है, वन बार जीरो जीरो मतलब एक्स, ये वाई और ये जेड है। तो बार का मतलब क्या होता है, बार का मतलब होता है माइनस, मतलब एक्स क्या है वन माइनस है, वाई जीरो है, जेड भी जीरो है। तो एक्स क्या है यहाँ पे माइनस है। तो अगर आप इसको ओरिजिन लोगे, अगर आप इस पॉइंट को आप ओरिजिन लोगे, ध्यान से देखो, इस पॉइंट को अगर आप ओरिजिन लेते हो तो x माइनस है, मतलब को पीछे की तरफ बनाना पड़ेगा एक और क्रिस्टल, पीछे की तरफ बनाना पड़ेगा, मतलब इस डायरेक्शन में पीछे तरफ बनाना पड़ेगा, है ना। लेकिन देखो अगर पीछे बनाओगे तो पीछे तो क्रिस्टल आप नहीं दिखा सकते, आपको तो इसी के अंदर दिखाना है ना, ये जो सामने में आपने यूनिट सेल बनाया है इसी के अंदर उसको दिखाना है, उस प्लेन को। तो ज़्यादा अच्छा है कि आप ओरिजिन शिफ्ट कर लो, क्या कर लो, ओरिजिन को शिफ्ट कर लो। और ओरिजिन को शिफ्ट करने का क्या तरीका होता है, ओरिजिन को शिफ्ट ऐसे करो कि आप इसी यूनिट सेल के अंदर, इसी क्यूब के अंदर एक्स के माइनस को दिखा सको, मतलब x is equal to minus one, मतलब इसके जो नेगेटिव है उसको आप दिखा सको, x माइनस वन को आप इसी में शो कर सको। उसको आप, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ओरिजिन आपको चेंज करना पड़ेगा, आपको ओरिजिन यहाँ पे लेना पड़ेगा, मतलब ये आपका इधर होगा x एक्सिस, ठीक है, इधर आपका होगा y एक्सिस, और ये ऊपर की तरफ आपका क्या होगा, z एक्सिस होगा। तो इसको आपको ओरिजिन ओरिजिन लेना पड़ेगा इस पॉइंट को, ठीक है। आपने ये वाला को ये तो पता होगा ना, इस तरीके से जो रहता है, जैसे मान के चलो ऐसा कोई है, ये जीरो है, तो जब आप बाएं तरफ जाते हो तो वो प्लस होता है, प्लस है ना, plus one, plus two, plus three, ठीक है। और ऊपर की तरफ जाते हो तब प्लस होता है, फिर plus one, plus two, plus three, ठीक है। ऊपर की तरफ जाते हो और दाएं तरफ जाते हो तब, और अगर इधर बाएं तरफ जाते हो लेफ्ट हैंड की तरफ तब क्या होता है, वो माइनस होता है, ये माइनस वन, माइनस टू, और जब नीचे की तरफ जाते हो तब माइनस होता है, माइनस वन, माइनस टू ऐसा, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पे देखो क्या हो रहा है कि ये ओरिजिन हुआ, तो आपको ओरिजिन को हमने सामने क्यों शिफ्ट किया, क्योंकि x is equal to minus one आपको शो करना है, तो है ना। अब यहाँ से चलना चालू करो, x is equal to minus one है तो माइनस वन मतलब पीछे की तरफ जाना पड़ेगा, तो यहाँ से पीछे जाऊंगा एक स्टेप तो मैं यहाँ पहुंचा, तो ये वाला क्या होगा आपका, x माइनस वन मतलब यहाँ पे पहुंचा, ठीक है। Y की तरफ जाना नहीं है क्योंकि वो जीरो है, z की तरफ नहीं जाना क्योंकि वो जीरो है, तो कहाँ पहुंचा, ये पीछे वाले पे। तो ये जो पीछे वाला जो प्लेन होगा वही आपका क्या होगा, वही प्लेन आपका होगा वन बार जीरो जीरो, वही प्लेन आपका क्या होगा, वन बार जीरो जीरो। तो ये जो प्लेन होगा वही क्या होगा, वन बार जीरो जीरो, ठीक है। जैसे वन जीरो जीरो सामने वाला था तो वन बार क्या होगा, उसके पीछे वाला होगा, ठीक है। वैसे अगर बोला जाए कि जीरो वन बार जीरो को बताओ, है ना, तो पिछले स्लाइड में देखो ये वाला जो है बगल वाला वो जीरो वन जीरो है, तो इसी को अगर जीरो वन बार जीरो कर दोगे तो इस साइड जो इसको अपोजिट है, है ना, जो इसको इस तरफ जो वाला जो है वो आपका क्या होगा, ये वाला जो होगा, ये वाला वो आपका जीरो वन बार जीरो होगा, ठीक है। और वैसे ही ये टॉप वाला प्लेन क्या था, जीरो जीरो वन था, तो अगर मैं इसको जीरो जीरो वन बार कर दूंगा तो कौन सा प्लेन हो जाएगा, ये नीचे वाला हो जाएगा, ये जो नीचे वाला प्लेन है वो आ जाएगा। ये वाला क्या प्लेन होगा, नीचे वाला जीरो जीरो वन बार होगा, क्योंकि ऊपर वाला जो था वो जीरो जीरो वन था, तो नीचे वाला जीरो जीरो वन बार होगा, ठीक है।
तो ये मैंने आपको बता दिया जो वन जीरो जीरो वाला प्लेन है। अब देखो ये जो छह प्लेन मैंने बताया, जो छह फेज बताए, वो छह फेज जो है वो पूरा आइडेंटिकल है, ठीक है। अगर आप किसी भी crystal structure के छह प्लेन को लेते हो तो आपको समान, मतलब जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो समान मिलेगा, मतलब प्लेनर डेंसिटी समान मिलेगी आपको। तो आप इन छह प्लेन को क्या बोल सकते हो, फैमिली ऑफ प्लेन बोल सकते हो। छह को क्या बोल सकते हो कि फैमिली ऑफ प्लेन है, ठीक है। मतलब जो वन जीरो जीरो है, ठीक है, जीरो वन जीरो है और जीरो जीरो वन है, एक ही तरह का बनता है। वैसे ही one bar zero zero, zero one bar zero और जीरो जीरो वन बार, ये जो छह क्या हुआ प्लेन, ये एक ही जैसे हैं। तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, फैमिली ऑफ प्लेन। इसको हम क्या बोलेंगे, फैमिली ऑफ प्लेन। तो इसको कैसे दिखाएंगे, ऐसे वाला ब्रैकेट लगा करके वन जीरो जीरो ये वाला ब्रैकेट लगाएंगे तो वो किस चीज को शो करता है, फैमिली ऑफ वन जीरो जीरो plane. तो ये छह प्लेन इस फैमिली का हिस्सा है, ठीक है। इस तरीके से बनाना है आपको। चलो अब नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं अलग टाइप का, वो देखते हैं हम लोग वन वन जीरो वाले को देखते हैं। वन वन जीरो वाला प्लेन को वो, वो आप कैसे बनाओगे वन वन जीरो वाले प्लेन को। फिर इसके लिए सेम चीज करो, क्यूब आप बनाओ पहले। अब हमेशा याद रखना अगर सब पॉजिटिव है, जैसे ये वन वन जीरो में सब पॉजिटिव है, तो ओरिजिन को हमेशा कहाँ पे लेना है, ओरिजिन हमेशा फिक्स है यहाँ पे होगा, ठीक है। ओरिजिन हमेशा कहाँ पे होगा, ये वाला जो पोजीशन मैंने बताया ना जीरो जीरो जीरो, ये वाला हमेशा इसी को ओरिजिन लेना, अगर सब पॉजिटिव में है, एक भी बार नहीं है तब, ठीक है। तो ये वाला क्या हो जाएगा आपका, ये वाला एक्स एक्सिस हो जाएगा, ये तो वाई एक्सिस हो जाएगा, और ये वाला क्या हो जाएगा, जेड एक्सिस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, वन वन जीरो है, तो एक्स वन है, वाई वन है और जेड जो है वो, वो जीरो है, ठीक है। तो एक्स वन है मतलब एक्स की तरफ आप वन चलोगे तो यहाँ पे पहुंचोगे, जेड की तरफ भी वन जाना पड़ेगा क्योंकि वाई, सॉरी वाई की तरफ वन जाना पड़ेगा क्योंकि वाई भी वन है, तो यहाँ से कहाँ पहुंचोगे, यहाँ पे। और जेड जीरो है तो जेड की तरफ नहीं जाना है। जेड जीरो है इसका मतलब क्या है कि जो प्लेन बनेगा वो कभी भी जेड को, जेड एक्सिस को कट नहीं करेगा, या उसके वो पैरेलल है, या वो इन्फिनिटी पे कट करेगा, ठीक है। Miller indices जीरो होने का मतलब क्या होता है कि वो प्लेन जो है उस एक्सिस को कभी कट नहीं करेगा, या इन्फिनिटी, इन्फिनिटी पर जाके कट करेगा, ठीक है। या बोल सकते हो कि वो पैरेलल है, उसको कट नहीं करता है। Z is equal to zero मतलब वो प्लेन जो बनेगा वो जेड को कट नहीं करेगा। तो आपको क्या मिला, ये दो पॉइंट मिला। अब सिंपली इन दोनों पॉइंट को ऐसे मिला दो, मिला दिया हमने नीचे वाले प्लेन में, सेम ऊपर वाले में भी वैसे मिला दो, इस कॉर्नर से इस कॉर्नर को ऐसे ये। तो अब ये जो प्लेन हमारा बना वही क्या है आपका, ठीक है, ये जो प्लेन बना यही आपका क्या हुआ, ये वन जीरो जीरो प्लेन हुआ, जो ऐसे साइड से गया है, ठीक है। मतलब जिस रूम में आप बैठे हो मान के चलो उसको एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर में ऐसे डायगोनल टाइप का, तो ये प्लेन कौन सा हुआ, वन वन जीरो प्लेन हुआ, ठीक है। अगर इसी में बोल दिया जाए तो, अगर उसी में आपको, इसी में आपको बोल दिया जाए कि जीरो वन वन प्लेन बनाओ, जीरो वन वन प्लेन बनाओ, ठीक है, तो जीरो वन वन भी होगा तो सेम ओरिजिन वही रहेगा क्योंकि सब प्लस में है। तो x की तरफ आपको नहीं चलना है इस केस में, अब x के पैरेलल होगा। अब ये जो प्लेन होगा वो क्या होगा, वो x के पैरेलल होगा, ठीक है। तो x की तरफ आपको नहीं जाना है, y वन है मतलब y की तरफ एक स्टेप वन जाओगे आप, यहां से किधर जाओगे, y की तरफ वन इधर गया मैं, ठीक है। और कहाँ जाओगे, और आपको कहाँ जाना है, z की तरफ जाना है, ठीक है। Z की तरफ मतलब यहाँ, तो ये x और z मिल गया, तो आप इन दोनों पॉइंट को ऐसे जोड़ दो, इसको जोड़े, ठीक है, तो इसको जोड़े तो ये वाले पॉइंट को भी आपको ऐसे जोड़ना पड़ेगा। ये लाइन के पैरेलल इधर वाला लाइन बना दिया, ठीक है। अब ये जो आपको प्लेन मिल रहा है, ये जो प्लेन मिल रही है वो वो आपका कौन सा प्लेन हुआ, ये आपका हुआ, ये वाला प्लेन क्या हुआ, जीरो वन वन प्लेन, और ये वाला कौन सा है, वन वन जीरो प्लेन, ठीक है। देख रहे हो दोनों का डायमेंशन सेम है, है ना, बस तरीके अलग अलग हैं। तो ये भी सब उसी फैमिली का हिस्सा होगा, ठीक है। और एक और प्लेन आप लोग खुद से ट्राई करो, अब ये आप लोग का है, आप लोग बनाओ वन जीरो वन को बनाओ, ठीक है, वन जीरो वन को बना के आप लोग ट्राई करो, है ना। अब इसी का अगर बार आ गया तो कैसे करोगे, ठीक है। अब इसी का क्वेश्चन में क्या आ गया कि आपको बनाना है वन बार वन बार जीरो, ये बनाना है, ठीक है। तो वन बार वन बार जीरो कैसे बनाओगे, सिंपली क्या करना।